हेलो एवरीवन तो आज मैं आप लोग को बताऊंगी कि मैं अपने पार्लर पे अपर लिप्स की threading कैसे करती हूँ। तो सबसे पहले हमने टेलकम पाउडर की एप्लीकेशन की है, then उसके बाद हम क्या करते हैं, अपर लिप्स का जो कोना होता है बिल्कुल यहाँ से आपको वहाँ से स्टार्ट करना है, करते करते बीच में आना है, then उसके बाद साइड के हेयर्स को रिमूव करना है। तो जब भी आप अपर लिप पे threading चल थ्रेड चलाते हैं तो हमेशा क्लाइंट को कहना है कि आप बिल्कुल स्ट्रेच रखें, अपर लिप्स को बिल्कुल भी मूवमेंट ना करें। अगर मूवमेंट क्लाइंट करता है तो आपको थोड़ा सा धागा स्लो चलाना है और थोड़ा सा केयरफुली चलाना है, क्योंकि इससे क्या होगा, बीच में अगर क्लाइंट अपर लिप्स को लूज़ छोड़ देता है तो उससे स्किन जो है वो कट जाती है। स्पेशली जो हमारा लिप्स होता है एक कोने पार्ट में जहाँ पे मैं कर रही हूँ, वो जल्दी पकड़ में आ जाता है धागे में और वो बहुत ज़्यादा कट के बहुत ज़्यादा ब्लीड ब्लीडिंग होती है वहाँ पे। तो आप लोगों को ये सब बातों का ध्यान रखना है और देख सकते हैं फाइनल लुक हमारा कितना अच्छा आया हुआ है।